शाम की चाय के साथ कुछ तीखा और चटपटा खाने का मन करता है तो आप ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए कुछ नहीं करना, एक बाउल में आधा कप के करीब poha लेंगे। पोहे को पहले अच्छे से साफ़ कर लेंगे जिससे कि इसमें जो भी गंदगी हो वो निकल जाए। तो ऐसे दो से तीन बार पानी से अच्छे से इसे धुल के साफ़ कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने मोटा वाला poha लिया। अगर आप पतले वाले पोहे का यूज़ कर रहे हैं तो उसे छलनी के ऊपर रखकर धुलें। और पोहे को धुलने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे और इसे पाँच से दस मिनट तक पानी में भिगो कर रखेंगे जिससे कि अच्छे से फूल जाए। तो यहाँ पर poha जो है अच्छे से फूल गया है। लगभग दस मिनट के लिए मैंने इसे भीगने के लिए रखा था। अब इसके बाद इसे छान लेंगे और इसे छलनी के ऊपर रखेंगे जिससे जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए। अब इसके बाद हम एक दूसरा बाउल लेंगे और इसमें तीन उबले हुए आलू लेंगे। तो आलू को यहाँ पर मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। आप चाहें तो आलू को कद्दूकस भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें आधा चम्मच के करीब धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच के करीब गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच के करीब चाट मसाला पाउडर और डेढ़ चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे और इसके बाद जो हमने पोहे रखे थे वो अच्छे से सूख गए हैं। आप देख सकते हैं अच्छे से मैश भी हो रहे हैं। तो ये पोहे हम इसमें ऐड कर देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर अगर आप अपने पसंद की सब्जियाँ जैसे कि गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी ऐड करना चाहें तो वो भी ऐड कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर हमारा जो मिश्रण है पूरी तरीके से बनकर तैयार है। अब हम इसके टिक्की बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हाथ को अच्छे से साफ़ कर लेंगे, उसके बाद तेल लगाकर अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। फिर एक मीडियम साइज़ के बॉल के बराबर मिश्रण लेंगे और उसे हाथ पर अच्छे से रोल करेंगे और इसके बाद हाथों के बीच में रखकर इसे थोड़ा सा चपटा करके टिक्की की तरह बना लेंगे। तो ये हमारी टिक्की बनकर एकदम तैयार। इसे किनारों से भी थोड़ा सा सेप देते हुए चिकना कर लेंगे, जिससे कि तलते समय ये तेल में फटेंगी नहीं। तो टिक्की बनकर एकदम तैयार है। ऐसे ही बाकी की सारी टिक्कीज भी बनाकर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर अगर आपको टिक्की बनाने में दिक्कत आ रही है, जैसे कि आपका मिश्रण गीला है, तो आप इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर ऐड कर लीजिए। और अगर मिश्रण सूखा है तो इसमें एक आलू को कद्दूकस करके और ऐड कर लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं टिक्की जो है बड़े आसानी से बन रही है। ऐसे ही सारी टिक्की बनाकर तैयार कर लेंगे और यहाँ पर हमारी सारी टिक्की बनकर एकदम रेडी है। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए कढ़ाई में मीडियम फ्लेम पर तेल को गर्म करेंगे और तेल अच्छा जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें एक एक करके सारी टिक्की ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इन्हें एक तरफ से तीन से चार मिनट तक अच्छे से पकने देंगे।
तो लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं टिक्की जो है एक तरफ से अच्छे से पक गई है, बढ़िया सा कलर आ गया है। तो अब हम इन्हें पलट कर दूसरे तरफ से भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि तेल में उतनी ही टिक्की ऐड करें जितनी आसानी से आ जाए, नहीं तो पलटने में क्या होगा कि ये फटने लगेंगी। तो ऐसे ही दोनों तरफ से एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि टिक्की जो है दोनों तरफ से अच्छे से पक चुकी है, बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर भी आ गया है। तो बस अब हम इन्हें तेल से निकाल कर गर्मा गर्म सर्व करेंगे। अब अगर आप टिक्कियों को फ्राई नहीं करना चाहते तो इन्हें आप तवे पर भी सेक कर बना सकते हैं। इसके लिए क्या करेंगे कि तवे पे दो से तीन चम्मच तेल डालकर अच्छे से स्प्रेड करेंगे और उस पर टिक्कियों को रखकर अच्छे से सेक लेंगे। तो यहाँ पर हमारा एक बैच जो है अच्छे से फ्राई हो गया है। ऐसे ही बाकी की जो बची हुई टिक्कियाँ हैं उन्हें भी फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है, जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है। तो आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि नई वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। और यहाँ पर हमारा दूसरा बैच भी अच्छे से पक चुका है, टिक्कियाँ जो है अच्छे से फ्राई हो गई हैं। तो अब हम इन्हें भी तेल से छान कर निकाल लेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इन्हें टोमेटो सॉस, चिली सॉस या फिर अपनी किसी भी मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं।